तो आज हम आपको ACC ब्लॉक के बारे में बताने वाले हैं कि उसको किस तरह बनाना चाहिए और अभी ये कितना ज्यादा डिमांडिंगे ACC ब्लॉक मतलब autoclave erratic concrete blocks जिसमें हम आपको बताएंगे कि इसमें कौन से raw materials use होते हैं क्या procedure है इस ACC ब्लॉक को बनाने के लिए कौन सी machines आपको चाहिए होगी कितना investment आपको करना पड़ेगा और कितनी profit आपको होगे जो बहुत important चीज़े कोई भी business start करने से पहले क्या license आपको issue करवाने पड़ेंगे कितना area आपको लगेगा ये business start करने के लिए और कितने लोग मतलब कि कितना manpower आपको चाहिए जब आप ये business start करोगे तो इस वीडियो में हम आपको सब कुछ बताएंगे जो ACC ब्लॉग को बनाने के लिए चाहिए तो आप वीडियो को end तक जरूर देखेगा क्योंकि ये वीडियो और ये जो business हम आपको बताने वाले हो बहुत ही beneficial और demanding business है आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा साथ ही में hit the bell icon अब हम आपको सबसे पहले advantages बताते हैं कि ये business को आपको क्यों start करना चाहिए ये blocks को ही क्यों start करना चाहिए क्योंकि normal brick भी आते हैं लेकिन वो बहुत ही ज्यादा heavy होते हैं तो यहां पर बहुत ज्यादा heavy होते हैं और वो pollution के लिए भी अच्छे नहीं होते environment के लिए अच्छे नहीं होते क्योंकि वो pollution create करते लेकिन ये brick eco friendly है ये pest resistant है eco friendly है fire resistant है durable है begin size है जो brick होते वो थोड़े छोटे होते तो आपको थोड़े ज्यादा चाहिए होंगे और ज्यादा महनत लग दी ज्यादा material लगता है लेकिन ये ये थोड़े बड़े होते है size में तो उस वज़े से आपको यहां पर material कम लगता है ये sound resistant है और हलके भी है light weight भी है तो ये brick में बहुत सारे ये जो block से ACC block इसमें बहुत सारे advantages है जो अभी माना आपको बता है अब बात करते है raw material आपको कौन-कौन सा चाहिए होगा यहाँ पर आपको lime powder, cement, gypsum, aluminium, soluble oil, fly, ash तो ये सारी चीजे raw material as a raw material आपको use करने पड़ेगे जब आप ACC block बनाओगे आगे मैं आपको ये भी बता हूँगी कि आपको कितना लेना है कितनी quantity आपको लेना है एक mold के अंदर तो ये raw material compulsory आपको चाहिए ही होगे ACC block के लिए तो आप बात करते है machines कौन कौन सी machines आपको चाहिए है कि यहाँ पर आपको batching panel चाहिए demolding machine, vertical cutting machine, horizontal cutting machine, cement motor, autoclave, slurry pump, mixer pump, lime motor, boiler तो यहाँ पर इतनी सारे machines आपको चाहिए है ये जो business है कोई छोटा मोटा business नहीं है ये business बहुत ही large scale वाला बहुत ही बड़े पैने पर जो business करते है बहुत ही बड़ा business है ये जहाँ पर आपको इतनी सारे machines चाहिए होगी क्योंकि ये business आपको small scale पर start नहीं कर सकते है अगर बहुत आपको लगता है कि आपके आपके पास बहुत सारे contact से आप जहाँ पर ये इसको supply कर सकते हैं और government like थोड़ी बहुत उनसे भी थोड़ी बनती हो आपकी तो आप उन्हें भी supply कर सकते हैं तब आप इस business में enter कर सकते ह अगर आपने entry कर ली ना तो profitability बहुत ही बढ़िया है लेकिन उस entry के लिए आपको पहले context बनाने पड़ेंगे आपको देखना पड़ेगा आपके आसपास कि कितना competition है क्या आप उस competition में लड़ पाओगे और लेकिन अगर आपने capability हो तो आप ये कर सकते हो तो बात करते हैं प mixture करना पड़ेगा fly ash and water का जहां पर आपको इस machine में इस machine में आपको mixture बनाना है तो उसमें कुछ quantity में आपको बताऊंगी fly ash आपको 900 kg चाहिए line 50 kg cement 90 kg तो पहले आपको इन तीन चीज का mixture बनाना और चार से पार्च मिनिट इसको आपको mix करना है उसके बाद में आपको पॉप जिपसिन 7 kg soluble oil 500 g hardness 500 g और aluminum powder 350 g उसके बाद ये सारी चीज़े मिक्स करनी है और फिर से आपको mix करना है फिर से आपको 5-10 मिनिट उसको mix करना है प्रॉपर mix करना है इस mixture को उसके बाद आपको batching panel में डालना पड़ेगा जो आपकी screen पे फोटो दिया हुआ है batching panel में आपको डालना पड़ batching panel जो अंदर की तरफ से आपको पूरा oil से मलब की tail से आपको grease करना पड़ेगा ताकि जब आप इस चीज़ को निकालोगे तो वह easily निकल जाए और साइड में जरा भी चिपके नहीं तो उससे पहले याद रखना oil से पहले grease आपको करना पड़ेगा अब जैसे ही आपने batching पैनल से जब आप निकाल दोगे तो आपको procuring heat room में ले जाना पड़ेगा वहाँ पर आपको एक से दो गंटा रखना पड़ेगा जिससे वो पूरा एक साथ आ जाए लैक पूरा चिपक जाए एक दूसरे से तूटने की संभावना नहीं हो यहाँ पर आप procuring heat में डालेगा और यहाँ पर जब वहाँ से निकालोगे तो आपका जो एसी सी ब्लॉक बनाने का जो है business है वहाँ पर आपका आदर काम हो जाता है अब आगे बढ़ते हैं यहाँ पर आपको एक से दो गंटे रखना है और उसके बाद यहाँ से बहां निकालके आपको automatic cutting machine में रखना है यहाँ पर जो side से आपकी पतली layers यहाँ पर काट दी जाएगी जिससे proper shape जरा भी घंदा शेप नहीं है तो पतली-पतली layers यहाँ पर काट दी जाएगी और ऐसा नहीं है कि अगर आप वह काट रहों तो वह सब waste हो जाएगा वह मेहंगी चीज है तो उसको waste जरा भी नहीं करन में यह सारी चीजे reuse हो जाएगी तो एक भी चीज आपकी यहाँ पर waste नहीं होगी यहाँ पर आप automatic cutting machine में vertical and horizontally आप इसको cut कर दोगे उसके बाद crane की help से आप इसको auto clear machine में डाल दोगे stamp के साथ जो पूरा cut चुका है अब आप उसको stamp के साथ auto clear machine में डाल दोगे जहाँ पर 215 डिग्री पर रखना है 12 गंटे के लिए यहाँ पर आप 215 डिग्री पर बारा गंटे के लिए रखो गए और आपकी जो brick आपका जो ACC block के वो बन के यहाँ पर ready हो जाएगा तो यहाँ पर आपका ACC block proper ready हो गया और आप सप्लाइ के लिए तयार हो यहाँ पर आपका investment अलशीन से वो आजाएगी साधी में आपका office का area production अरिया यह सारा area आपका उसमें आजाएगा जिसमें आपकी profitability होगे अगर आप per day 52 cubic meter अगर आप produce करते हो इतना production अगर आप करते हो तो आपको 10 से 15,000 आप रोज के कमा सकते हो हर दिन के आप 10 से 15,000 रुपे कमा सकते हो सारे expenditure को deduct करके और अगर आप मन्थ में 25 से 30 दिन अगर आप अपना मन्थ में 25 दिन अगर आप अपना जो प्लांटे उसको अगर आप चलाते हो जापकी मेले उसको आप चलाते हो तो आपको साड़े चार से पांच लाग का मुनाफ़ा हो सकता है उसके बाद आपकी capacity के उपर अपने आपको अप्रॉक्सिमेट बता दिया है अब बात करते हैं पर एरिया की 7000 से 10,000 स्क्वायर मीटर आपको एरिया चाहिए होगा और साथ में में पावर आपको चाहिए होगा 20 से 25 लोग में हैंडल नहीं कर पाते तो आप 30 से 35 लोग भी आप पॉइंट कर सकते हो लेक अपको एशू करवाने पड़ेंगे और यह लाइसेंस के होने के बाद ही आप ACC ब्लोग का जो प्लांट है वो आप डाल सकते हो वो आप रन कर सकते हो तो यह पूरी डीटेल में इंफॉर्मेशन हमने आपको ACC ब्लोग के बारे में बताईए और ऐसे बहुत सारे बिजनस हमन जिसमें आपको बहुत ही अच्छा प्रॉफिट हो सकता है और आगे भी हम ऐसे बहुत सारे बिजनस लेक के आएंगे जो आपके लिए बहुत ही अच्छे और बेनिफिशियल हो उसके लिए आप हमारे चैनल के साथ जोड़े रहिएगा बाई सब्सक्राइबिंग आप चैन